यूपीएससी एग्जाम क्रैक करना हर बच्चे का सपना और माँ बाप का नाम रोशन करना ये हर बच्चे की ख्वाहिश। इसी के चलते आज आपको मिलवाने जा रही हूँ अभिनंदन, मेजर अभिनंदन सिंह जी से, जो कि अखनूर के रहने वाले हैं और जिन्होंने एक यूपीएस एग्जाम कर क्रैक करके एक नाम जो है सिर्फ माँ बाप का ही नहीं, जम्मू का अखनूर क्षेत्र का नाम भी रोशन कर दिया। जी हाँ, नमस्कार दोस्तों, जुड़ चुके हैं Dainik State Samachar से और अभी मुलाकात, खास मुलाकात करवाने जा रही हूँ मेजर अभिनंदन सिंह से। बहुत बहुत मुबारक की बात है, बहुत बहुत मुबारक की कड़ी है और आपको बहुत बहुत मुबारक है हमारी पूरी एंटायर टीम की तरफ से।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद आप सबका, आपकी एंटायर टीम का।
अभिनंदन जी, सबसे पहले तो हम जानने चाहेंगे, खुशी की लहर तो है ही है फैमिली में, लोगों में, आसपास में। आठ साल का आपका जो करियर आप क्रॉस करके गुजरे हैं आर्मी के अंदर, वहाँ पे भी आपको कैसा लग रहा है, सबसे पहले हम ये जानने की कोशिश करेंगे।
जी, सबसे पहले तो मैं शुक्रगुजार हूँ अखनूर की सारी जनता का, सभी बड़ों का, जिन्होंने मुझे इतना प्यार दिया, इतना अच्छा जो मुझे लग रहा है उसका श्रेय आई थिंक इसी को जाता है कि जो मुझे प्यार मिल रहा है। यूपीएससी इन इटसेल्फ क्लियर करना तो अच्छा, वो खुशी की बात थी, बट उससे ज़्यादा खुशी इस बात से हो रही है कि जितना प्यार मुझे लोगों से मिल रहा है, जैसे आप आए हैं और मीडिया वाले आए हैं, प्लस जो यहाँ हमारे अखनूर के विभिन्न प्रांतों के जो लोग हैं वो मिलने आ रहे हैं, इतनी खुशी से मिल रहे हैं, तो आई थिंक सबसे ज़्यादा खुशी का जो रीज़न है वो वही है।
अभिनंदन जी, सबसे पहले तो समझ ये नहीं आया क्योंकि कहीं ना कहीं आप आर्मी में आठ साल आपका कैरियर जो था आर्मी में था और आर्मी में मेजर की पोस्ट पर रहकर आपने सिविल इसकी सिविल सर्विस की तरफ क्यों ऐसा ध्यान गया कि आपको यूपीएस भी ऐसी जो है एग्ज़ाम वो क्रैक करना है, इस तरफ कैसे? कोई किसी का फोर्स था, किसी की इच्छा थी या अपना एक मन था कि नहीं मुझे अब सिविल की तरफ भी जाना है?
जी, कोई फोर्स का कोई रीज़न नहीं था। एक्चुअली 2017 में मैं जब आर्मी में ट्रेनिंग कर रहा था तो एक ट्रेनिंग इवेंट में मेरे को इंजरी हो गया था, तो उस इंजरी के चलते एक दो साल में थोड़ा इंजरी थोड़ा बुरा हो गया, तो थोड़ा दिक्कत आने लगा। तो वो समय था जब मैंने डिसीजन लिया कि मुझे अभी इस तरफ बढ़ना है, क्योंकि कहीं ना कहीं जाके आगे यकीनन वो जो इंजरी था मेरा वो मुझे उस तरीके से कार्य शायद शायद ना करने देता आर्मी में जिस तरीके का मैं सोचता हूँ या जिस तरीके की आर्मी में रिक्वायरमेंट होती है। तो आई थिंक तो उस तरफ उस वक्त मैंने एक कॉन्शियस डिसीजन लिया कि मुझे ये करना है। तो 2019 के लगभग अंत के आसपास मैंने तैयारी शुरू करी तब।
तैयारी शुरू करी और वो तैयारी आज रंग भी ले आई है, वो हम देख रहे हैं।
जी। जी जी बिल्कुल बिल्कुल आई थिंक
अभिनंदन जी, कहीं ना कहीं हम देखते हैं कि आजकल के दौर अगर बच्चों को लिया जाए, जो इस वक्त का टाइम चल रहा है, काफ़ी कंपटीशन जो है वो आ गया है और बच्चे जो हैं अभी छोटी क्लासेस में ही होते हैं तो उनको फोकस जो है पेरेंट्स की तरफ से प्रेशराइज किया जाता है कि तुम देखो इस तरह से तुम्हें ये एग्ज़ाम क्रैक करना है, केएस करना है, तुम्हें यूपीएससी करना है।
जी।
मतलब कि आप क्या समझते हो किस ट्रैक पे जाना है, किस जगह जाना है और क्या करना है?
जी, इसमें कोई दो राय नहीं है कि फोर्स जब करी जाती है तो वो एक्चुअली कंस्ट्रक्टिव होने के बजाय डिस्ट्रक्टिव आउटकम देता है। तो मैं पेरेंट्स से यह अनुरोध करना चाहूँगा कि कभी भी बच्चों पे दबाव मत डालिए, बच्चों को फ्री छोड़िए, उनको पढ़ाई का दबाव नहीं पैदा करना है, उनमें एक सोच पैदा कीजिए। और ये ज़रूरी नहीं कि हर बच्चा यूपीएससी ही करे, हर बच्चा केएएस ही करे, हर बच्चा आर्मी में ही जाए। आज अगर आप देखें, इंटरनेट के पेनिट्रेशन के कारण इतनी ज़्यादा विभिन्न प्रकार के हमारे पास एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं। तो बच्चों के टैलेंट के हिसाब से हर बच्चा अपने में यूनिक है। हर बच्चे में हो सकता है कि जो मेरे में टैलेंट है वो किसी और में ना हो और जो किसी और में है वो मेरे में ना हो। तो पेरेंट्स को और बच्चों को ये समझने की ज़रूरत है कि हमें रैट रेस में नहीं भागना है, हमें अपने यूनिकनेस को एक्सप्लॉइट करना है, यूनिकनेस को पहले आइडेंटिफाई करना है। तो जब हम अपने यूनिकनेस को आइडेंटिफाई कर पाएंगे तो यकीनन हम वो मार्ग ले पाएंगे जिसके चलते आगे जाके हम अपने आप को भी खुश कर पाएंगे और अपने देश के लिए भी अच्छा काम कर पाएंगे।
एक नज़र अभिनंदन जी, आपकी लाइफ जर्नी की तरफ हम लोग जाते हैं। क्या आपकी स्कूलिंग्स, कॉलेज सब यहाँ से ही, अखनूर से ही हुआ है?
जी जी बिल्कुल, मैं एलकेजी क्लास से 12th class तक यहीं अखनूर से पढ़ा हूँ, Saint Francis higher secondary school से। तो स्कूलिंग ख़त्म करने के बाद मैंने 2010 में अपना 12वीं की कक्षा पास करी थी। उसके बाद यहीं जम्मू में Government College of Engineering and Technology में मैंने अपना जो ग्रेजुएशन जो किया इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशंस में। तो इसी दौरान जब 4 साल का ये वक्त था तो हमने एक अखनूर में ही एक संस्था चलाते थे विश्वास के नाम से। तो उस वक्त हम सोशल अवेयरनेस का काफ़ी कार्य करते थे। तो पब्लिक सर्विस और पब्लिक अवेयरनेस का पहले से थोड़ा जज्बा रहा है कि देश को बेहतर बनाने के लिए जिस भी तरीके से हो पाए, तो वो पहले से जज्बा था कि कार्य करना है। तो 2014 में आर्मी में सिलेक्शन हो गया, 2014 में जून में कॉलेज ख़त्म हुआ और जुलाई में अकेडमी में ट्रेनिंग शुरू हो गई।
आर्मी ही इसलिए आपको लगा क्योंकि देश के लिए अगर कुछ सेवा करने का मौका मिला तो आर्मी में जाना।
जी जी बिल्कुल, इसमें, इसमें कोई दो, दो राय नहीं है कि देश की सेवा में सब अगर।
फिर आपने इंजीनियरिंग पहले क्यों मतलब कि ट्राई किया कि इंजीनियरिंग कॉलेज में ही क्यों, अगर आपको सीधा आर्मी में जाना था तो उसके लिए भी बच्चे सोचते होंगे कि हम लोग इंजीनियरिंग कर रहे हैं लेकिन आर्मी में क्यों, उसके लिए?
जी देखिए, ये एक्चुअली I think एक मिथ है। आर्मी में एंट्रीज बहुत ही डिफरेंट काइंड की एंट्रीज हैं। जो मेरी एंट्री थी वो यूनिवर्सिटी एंट्री स्कीम थी, वो स्पेशली इंजीनियरिंग ग्रेजुएट्स के लिए थी।
okay.
तो ऐसा मानना गलत है कि अगर आपने इंजीनियरिंग करी है तो आर्मी के लिए नहीं। इनफैक्ट मैं आपको बताना चाहूँगा कि जो मैंने इंजीनियरिंग में पढ़ाई 4 साल करी है, उसका जो मैंने एप्लीकेशन जो मैंने आर्मी में कर पाया हूँ, तो मुझे नहीं लगता शायद मैं सिविल में कुछ कार्य कर रहा होता तो उसका एप्लीकेशन मैं उतने अच्छे तरीके से कर पाता, क्योंकि आर्मी में कोर ऑफ सिग्नल्स में कमीशन हुआ था। तो कोर ऑफ सिग्नल्स में हम देखें तो हमारा काम basically communications, technology, radio interception, radio monitoring में का होता है। तो यही सब चीज़ें हम इंजीनियरिंग में पढ़ाई करते हैं।
जी।
तो ये मानना बिल्कुल गलत है कि इंजीनियरिंग की पढ़ाई करके हम आर्मी में नहीं जा सकते। इनफैक्ट आर्मी में बिल्कुल एप्लीकेशन ओरिएंटेड काम है, तो जो हमने वहाँ सीखा आर्मी में हमने अप्लाई करने का मौका मिला।
जी, 8 साल आपने आर्मी में सर्विस की है, आर्मी को दिया है।
जी।
कुछ ऐसा पल जो आप भुला नहीं पाएंगे कभी, कुछ ऐसा पल आप हमसे शेयर करना चाहेंगे?
जी, ऐसे तो कई पल हैं ऑब्वियसली, जब ट्रेनिंग हुआ और जब कमीशनिंग के लिए जब वो पासिंग आउट परेड होता है तो वो एक उस दिन का तैयारी और उस और उस दिन का माहौल हमेशा याद रहता है। उसके अलावा अगर आप मेरे को पूछिए तो मैं बास्केटबॉल का प्लेयर रहा हूँ। इनफैक्ट मेरे को जो इंजरी भी हुआ वो भी बास्केटबॉल में ही हुआ। तो बास्केटबॉल का ही एक ऐसा किस्सा है कि ये इनफैक्ट इंजरी के बाद की बात है, 2019 के आसपास की बात है, जब मैं अमृतसर में पोस्टेड था। तो हमारा बास्केटबॉल यूनिट लेवल पे ही बास्केटबॉल का गेम चल रहा था। तो उसमें ऐसा हुआ कि हम हमारी टीम जो थी, जो मेरी टीम थी, वो ऑलरेडी क्वालिफाई करके फाइनल में पहुंच चुकी थी। तो मैंने उस दिन डिसाइड किया कि मैं आज नहीं खेलूंगा क्योंकि मुझे इंजरी है, तो मैं थोड़ा ध्यान से अपना ध्यान रखता हुआ नहीं खेलूंगा। तो हुआ यूँ कि बास्केटबॉल में जैसे चार सत्र होते हैं, चार क्वार्टर्स होते हैं, तो दो क्वार्टर के बाद हमारी टीम का स्कोर था, हमारी टीम का चार और सामने वाली टीम का इक्कीस, तो काफ़ी पीछे था। तो ऐसे बुरा लगा कि मेरी टीम थोड़ा पीछे है।
पीछे है।
तो उस वक्त मेरे साथ वालों ने कहा कि आप आइए और खेलिए। तो क्योंकि मेरा गेम था थ्री पॉइंटर का गेम रहा है हमेशा, मैं अंदर नहीं घुसता, मैं थ्री बाहर से थ्री पॉइंटर एक्सपर्ट था अपने टाइम पे। तो फिर मैंने शुरू किया और जैसे हम फिल्मों में देखते हैं, एक तरह का यादगार मौका वहाँ हो गया कि जब आखिरी विसल बजा तो हमारा स्कोर था, आखिरी विसल बजने से दो सेकंड पहले का हमारा स्कोर था थर्टी फोर थर्टी सिक्स, हम दो पॉइंट से पीछे थे। और जस्ट विसल बजते ही मैंने एक शूट किया थ्री पॉइंटर, और विसल बजा और थ्री पॉइंटर गया और हम एक पॉइंट से जीत गए। तो आई थिंक वो एक ऐसा पल है जो उसके बाद लोगों ने कंधे पे उठा लिया।
जी
तो आई थिंक जी बिल्कुल, जी बिल्कुल, जी बिल्कुल।
आप कभी भूल नहीं पाएंगे वो, आप कभी भूल नहीं पाएंगे। मतलब कि आने वाले समय में आप अपने नाती पोता सबको बताएंगे कि ऐसा एक इंसिडेंट हुआ था।
जी, कभी कभी को, कोई किताब लिखने को मिलेगी तो शायद <laughs> जी ये लिख, लिखेंगे।
तो डेफिनेटली लिखेंगे। अभिनंदन जी, ये बहुत अच्छा आपने बताया, आपने हम ये आपकी लाइफ की जर्नी जान रहे हैं। आजकल हम देख रहे हैं कि दौर पे बच्चे जो हैं काफ़ी स्ट्रगल कर रहे हैं, जिसकी वजह से डेथ रेट भी धीरे धीरे बढ़ रहा है, क्योंकि वो प्रेशराइज होते हैं, मार्क्स नहीं आ रहे हैं, परसेंटेज नहीं निकाल पा रहे हैं।
जी।
उन बच्चों के लिए आपके क्या टिप्स रहेंगे, उन बच्चों को आप क्या कहना चाहेंगे? क्योंकि माँ बाप बच्चों को पाल पोस के बड़ा करते हैं और एक स्कोर की वजह से, भेड़ चाल जिसको बोलते हैं, उसकी वजह से कहीं ना कहीं बड़ी बड़े हादसे जो हैं वो भी नजर होते हुए दिखाई दे रहे हैं।
जी, ये सिर्फ बच्चों के लिए नहीं, हम पूरे समाज के लिए और माँ बाप के लिए ये समझने की ज़रूरत है कि मार्क्स एक सिर्फ एक एस्पेक्ट है। अगर हम मार्क्स के पीछे भागेंगे तो हो सकता है हम नो और जो एस्पेक्ट्स हैं वो हम खो दें। बच्चे की ओवरऑल पर्सनालिटी को डेवलप करना हमारा एम होना चाहिए, ना कि सिर्फ मार्क्स के पीछे भागना। बच्चों को हमें खेल के लिए प्रोत्साहन करना है, बच्चों को सोसाइटी में इन्वॉल्व होने के लिए टीम स्पिरिट उनमें इनकलकेट करनी है हमें। सिर्फ अगर मार्क्स के पीछे भागेंगे तो हमें वन डायमेंशनल हमें सिटीजन्स मिलेंगे जो देश के लिए अच्छा नहीं है। तो मैं उनसे यही अनुरोध करूंगा कि बच्चों को मार्क्स का प्रेशर कभी मत डालिए। इनफैक्ट मार्क्स से ज़्यादा अगर बच्चों पे आप तवज्जो देना चाहते हैं तो तवज्जो दीजिए कि बच्चों में एक सोच पैदा हो, क्योंकि एक बार बच्चे में सोच पैदा हो जाती है तो I think फिर आपको उसको बताने की ज़रूरत नहीं है कि क्या करना है, कैसे करना है, वो खुद ब खुद अपना रास्ता निकालेगा। तो I think बच्चों से और पेरेंट्स से यही अनुरोध है कि बच्चों पे प्रेशर ना डालें।
जी अभिनंदन जी, बहुत अच्छा लग रहा है हमें आपसे बात करते हुए। कहीं ना कहीं काफ़ी लोगों अगर जो लाइव देख रहे हैं उनके मन में भी सवाल आएगा कि मैडम शायद ये सवाल ज़रूर डेफिनेटली पूछे। एक संघर्ष रहता है किसी भी एग्ज़ाम को क्रैक करने में, आपका किस तरह से ये सफ़र रहा, आपको कितनी मुश्किलात या फिर आप कितनी ईजिली ये यूपीएससी का एग्ज़ाम जो है उसकी प्रिपरेशन जो है वो कर पाए, और इसमें कितने एफर्ट्स लगते हैं, कितनी बार ट्रायल्स देनी पड़ती हैं, कुछ शेयर करना चाहेंगे आप हमसे?
जी, अगर मैं ये नहीं कहूँगा कि ये एग्ज़ाम ईजी है, ऑब्वियसली भारत का one of the toughest exam तो है ही है, बट उसके बावजूद मैं ये कहना चाहूँगा बच्चों से, बच्चों से भी ये कहना चाहूँगा कि अगर मन में विश्वास है तो I think कोई भी मुश्किल बड़ी नहीं है। एवरेस्ट पे भी आप चढ़ना चाहें तो मन में विश्वास है तो।
कितने कितने राउंड्स रहते हैं इसमें? मतलब
इसमें बेसिकली तीन राउंड्स रहते हैं। सबसे पहले प्रीलिम्स होता है। आजकल अगर आप देखें तो जिस हिसाब से ट्रेंड्स चल रहे हैं तो प्रीलिम्स ही सबसे ज़्यादा मुश्किल हो गया है। तो प्रीलिम्स के बाद फिर मेंस होता है, जिसमें आपको पूरा अपना सब्जेक्टिव नॉलेज दिखाना पड़ता है, जिसमें पूरा आपको विस्तार से लिखना पड़ता है। और फाइनली फिर आपका पर्सनैलिटी टेस्ट होता है, तो जिसमें आपका पूरा ओवरऑल वो देखते हैं कैसे आप बात करते हैं, कैसे आप चलते हैं, कैसे आपकी विचारधारा है। तो वो तीन ये बड़े ही सोचे समझे गए तीन स्टेजेस हैं जिसमें बच्चे को पूरी तरीके से परखा जाता है। तो I think इसमें ऐसा नहीं है कि हम एक में कर अच्छा कर जाएं और दूसरे में रह जाएं, ये पूरे तीनों को हमें साथ में लेके चलना है। तो मैं बच्चों से यही कहूँगा कि अगर आपने सोचा है कि ना ना कि सिर्फ यूपीएससी के लिए कुछ भी सोचा है, किसी भी क्षेत्र में जाने के लिए सोचा है, तो सिर्फ मन में विश्वास रखें।
कितने अटेम्प्ट दे सकता है, मतलब कि किस एज से लेके किस एज तक कितने अटेम्प्ट इसके?
I think इसका स्टार्टिंग एज 21 है, जब आप ग्रेजुएशन करके, ग्रेजुएशन आपका हो जाता है। उसके बाद जनरल कैटेगरी के लिए 32 तक आप दे सकते हैं और मैक्सिमम छः अटेम्प्ट होते हैं। तो I think छः अटेम्प्ट हैं जो हमारे पास अवेलेबल होते हैं। तो अगर एक दो में आप नहीं भी पता लगता है तो फिर भी यूपीएससी मौका देता है आपको कि आप अपने आप को इम्प्रूव करके, जो हमारी गलतियां हैं, जो हमारे मिस्टेक्स हैं, उसको इम्प्रूव करके हम बेहतर तरीके से, अगर, क्योंकि वो कहते हैं कि अगर शिद्दत है और रास्ता क्लियर है मन में तो I think कोई भी मुसीबत बड़ी नहीं है। बट कंडीशन ये है कि एक बार रास्ता अपने दिमाग में क्लियर करें और एक बार क्लियर हो गया तो उसको मेहनत ज़रूर करें, मेहनत के बिना नहीं होता है।
अभिनंदन जी, कितना डर लगता है जब एक टेबल पे सब लोग बैठे होते हैं और आपकी अकेली एंट्रेंस होती है, वहाँ पे इंटरव्यू के लिए आपको बुलाया जाता है? कोई तीन स्टेजेस में आपके साथ भी कुछ ऐसा रहा होगा जब आपका दिल जो है जोर जोर से धक धक कर रहा होगा?
जी, I think वो वो सामान निकल चुका है, क्योंकि आठ साल आर्मी में रहने के बाद, इनफैक्ट पहले भी क्योंकि हमेशा लोगों में रहकर काम करा है, तो वो डर का माहौल कभी रहा नहीं दिल में। बच्चों जब स्कूल में थे, I think टेंथ क्लास तक थोड़ा डर था।
बस ये है कि करना है, पहुंचना है।
हाँ जी, एक बार एक बार सोच लिया। इनफैक्ट यूपीएससी का ये पूरा कोशिश रहता है कि जो भी कैंडिडेट आए वो पूरा पहले कंफर्टेबल करते हैं उसको, तो वो डर का माहौल वहाँ बनता नहीं। वो बेसिकली एक टेस्ट नहीं है, वो एक कॉन्वर्सेशन की तरह उसको लेके चलते हैं। वो कॉन्वर्सेशन से ही आपको जानने की कोशिश करते हैं।
वहाँ से ही जज कर लेते हैं कि आप में कितनी कैपेबिलिटी है, क्या कर सकते हैं।
जी जी बिल्कुल। हाँ जी, हाँ जी, बिल्कुल।
जी अभिनंदन जी, हम अंत में चाहेंगे कि हमारे पूरे जम्मू वासी, वैसे भारतवासी बोलेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं अब आप आइडल हो चुके हैं, तो हमारे चैनल के माध्यम से आप उन बच्चों तक कोई मैसेज, अपना संदेश जो है वो देना चाहेंगे?
जी, संदेश मेरा वही रहेगा जो मैं पहले भी देता आया हूँ कि अपने आप को कमज़ोर मत समझिए, अपने सपनों को छोटा मत रखिए, सपनों में उड़ान डालिए, सपनों को पर्वत पे पर्वत पे चढ़ने के सपने बनाइए, पर्वत से ऊपर, पर्वत से बड़े सपने बनाइए। और भारत को ज़रूरत है आज युवा लोगों की कि वो आगे आएँ, बड़ा सपना देखें, क्योंकि अगर हम बड़ा सपना देखेंगे तो हम उसको पाने के लिए ज़्यादा मेहनत करेंगे। जब हम ज़्यादा मेहनत करेंगे तो यकीनन देश ज़्यादा आगे बढ़ेगा।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया, एक बार फिर से आपको बहुत बहुत मुबारकबाद। ये थे हमारे साथ Army Major Abhinandan Singh जी। और आने वाले टाइम में ये बच्चे, आज के बच्चे कल का भविष्य, कहीं ना कहीं इंस्पिरेशन जो है वो बनते जा रहे हैं बच्चों की। आप इनको देख के फॉलो कीजिए, कोई भी कार्य असंभव नहीं है। जैसे कि इन्होंने कहा है, सपने देखने का अधिकार है, सपने देखिए, बड़े देखिए, अवश्य पूरे होंगे। अभी के लिए बस इतना ही। अपनी प्रतिक्रिया जरूर रखिएगा। मुझे दीजिए आज्ञा, मैं कैमरामैन विक्रांत के साथ राबिया खजूरिया, Dainik State Samachar के लिए।